हेलो दोस्तों, दोस्तों हमारी ऐप Vishnu Economics School के स्टोर में इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट से रिलेटेड ढाई सौ से अधिक कोर्स हैं। तो दोस्तों अगर आप यूजी में हो या पीजी में हो या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या आपके पास यूजीसी नेट है या आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो या किसी और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो जहां पर इकोनॉमिक्स और कॉमर्स सब्जेक्ट है, तो आपके लिए हमारे पास कोर्स है। तो दोस्तों हमारी ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, Vishnu Economics School.
Hello everyone, welcome to Vishnu Economics School. I am Kajol and in this video we are going to discuss Minor's Agreement. और इसके प्रीवियस वीडियो में हमने capacity of Parties की डेफिनेशन और माइनर की डेफिनेशन डिस्कस कर ली है। तो capacity of Parties चैप्टर के टोटल 9 टू 10 वीडियोस हैं और इनमें से कुछ वीडियोस प्राइवेट वीडियोस होंगे जो आपको Vishnu Economics School ऐप पर मिल जाएंगे। और अगर आप हमारे कोर्सेज के बारे में जानना चाहते हैं तो आप ऊपर दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। So let's get started with Minor's Agreement. तो अब Minor's Agreement में हमें 14 कंडीशंस डिस्कस करने हैं और इसके फर्स्ट कंडीशन से हम स्टार्ट करेंगे इस वीडियो में। तो फर्स्ट कंडीशन है an agreement by a minor is absolutely void and inoperative as against him. इसका मतलब है कि अगर कोई भी इंडिविजुअल किसी माइनर के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट एक वॉइड कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा and inoperative as against him. और अगर उस कॉन्ट्रैक्ट में ऐसे कोई प्रोविजंस हैं जिसमें माइनर के अगेंस्ट कुछ हो रहा है तो उसे हम इनऑपरेटिव कंसिडर करेंगे। Law act as guardians of minors and protect their rights. अब इसमें लॉ जो है वो माइनर के गार्डियंस की तरह एक्ट करता है और उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। मतलब माइनर्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए लॉ वहाँ पर एज गार्डियन एक्ट करता है माइनर्स के। तो लॉ ऐसा मानता है कि माइनर्स जो है वो अभी उनकी मेंटल फैकल्टीज़ जो हैं वो मैच्योर नहीं हुई होती और वो अपने गुड और बैड को नहीं समझ पाते, मतलब उनके लिए क्या सही और गलत है वो ऐसी जजमेंट नहीं कर पाते। इसीलिए वो लॉ जो है वो गार्डियंस की तरह एक्ट करता है माइनर के लिए और उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। Where a minor is charged with obligations and other contracting parties seeks to enforce those obligations against a minor, the agreement is deemed as void ab initio, that is void since beginning. तो अब इसका मतलब है अगर कोई माइनर है उसको चार्ज किया जाता है किसी भी ऑब्लिगेशन के लिए जो दूसरी कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज जो हैं वो ऐसा उसको करने को कहती हैं या फिर वो माइनर को ऑब्लिगेशन कंप्लीट करने के लिए बोलती हैं, तो उस केस में वो जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो वॉइड एब इनिशियो होगा, मतलब वो बिगिनिंग से ही वॉइड माना जाएगा। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो है वो फॉर्म हो ही नहीं सकता कि किसी कॉन्ट्रैक्ट में एक कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी माइनर हो।
तो ऐसे ही अगर किसी माइनर को बोला जाता है कि वो अपनी ऑब्लिगेशन कंप्लीट करे जो उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर थी, तो उसको हम वॉइड मानेंगे, उसको हम फोर्स नहीं कर सकते कि वो एक पर्टिकुलर ऑब्लिगेशन जो उस कॉन्ट्रैक्ट में था उसको कंप्लीट करे। तो इस कंडीशन को एक्सप्लेन करता हुआ एक लैंडमार्क केस है यहाँ पर, Mohori Bibi वर्सेस Dharmodas Ghosh. अब इस केस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे ताकि आप इस पॉइंट को अच्छे से समझ जाएं। तो अब Mohori Bibi वर्सेस Dharmodas Ghosh में यहाँ पर जो प्लेंटिफ थी, मतलब जिन्होंने केस किया था वो थी मोहरी बीबी, और जिनके ऊपर केस हुआ था मतलब जो डिफेंडेंट थे वो थे Dharmodas Ghosh. अब पहले जब आप इसका नाम पढ़ेंगे, इस केस का जो टाइटल है, इससे ऐसा लगता है कि जो मोहरी बीबी हैं वो माइनर थी और जो Dharmodas Ghosh हैं उन्होंने ये केस किया था मोहरी बीबी के ऊपर, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर मोहरी बीबी जो हैं उन्होंने केस किया था Dharmodas Ghosh पर, और यहाँ पर Dharmodas Ghosh जो हैं वो माइनर थे। ये केस समझने से पहले हम इस केस में जो पार्टीज इन्वॉल्व थी उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक पार्टी थी ब्रह्मोदत्त और केदारनाथ। अब ब्रह्मोदत्त जो हैं वो एक लेंडर थे, मनी लेंडर थे, वो पैसे उधार पर दिया करते थे। और जो केदारनाथ थे वो ब्रह्मोदत्त के एजेंट थे, मतलब केदारनाथ जो है वो ब्रह्मोदत्त के बिहाफ पे लेंडिंग किया करते थे। तो अब क्या होता है कि Dharmodas Ghosh हैं वो अपनी प्रॉपर्टी को मॉर्गेज रखकर केदारनाथ से जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो उधार पर ले लेते हैं, और फिर जो केदारनाथ है वो उनको उस बीस हज़ार में से फर्स्ट इंस्टॉलमेंट एट थाउजेंड रुपीज़ जो है वो उनको दे देते हैं। और बाद में क्या होता है कि उनकी जो मदर है, Dharmodas Ghosh की जो मदर है, वो ऐसा कहती हैं कि जो कॉन्ट्रैक्ट आपने Dharmodas Ghosh के साथ किया है वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि जब ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ था तब जो Dharmodas Ghosh हैं वो माइनर थे और उनके साथ किया हुआ कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो एनफोर्सेबल नहीं है। तो यहाँ पर क्या होता है, ब्रह्मोदत्त जो है वो केस फाइल कर देते हैं Dharmodas Ghosh के ऊपर। तो वहाँ पर कोर्ट ऐसा बोलता है कि क्योंकि Dharmodas Ghosh जो हैं वो एक माइनर थे और माइनर के साथ किया हुआ कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो वॉइड होता है, इसीलिए यहाँ पर Dharmodas Ghosh जो है वो कोई भी अमाउंट जो है वो ब्रह्मोदत्त को वापस नहीं करेंगे। अब ऐसा क्यों होता है कि यहाँ पर Mohori Bibi वर्सेस Dharmodas Ghosh है, ब्रह्मोदत्त वर्सेस Dharmodas Ghosh क्यों नहीं है? तो इसका रीज़न है कि ब्रह्मोदत्त की इस केस के चलते ही डेथ हो जाती है और फिर मोहरी बीबी जो हैं वो Dharmodas Ghosh के अगेंस्ट केस फाइल करती हैं, तो इसीलिए इस केस का नाम Mohori Bibi वर्सेस Dharmodas Ghosh है। तो यहाँ पर कोर्ट क्या बोलता है कि ये बिल्कुल ठीक सिचुएशन है कि यहाँ पर ब्रह्मोदत्त और केदारनाथ को पता था ये कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते वक्त कि Dharmodas Ghosh जो है वो एक माइनर है और तब भी उन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट किया, तो इस केस में ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो एक वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हुआ और यहाँ पर Dharmodas Ghosh को कोई भी ऑब्लिगेशन जो है वो परफॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है। तो कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद यहाँ पर Dharmodas Ghosh जो हैं वो कोई भी अमाउंट पे नहीं करते और Mohori Bibi जो हैं वो ये केस हार जाती हैं। तो इसीलिए यहाँ पर कोई भी agreement जो है अगर वो एक माइनर के साथ होता है तो वो एब्सोल्युटली वॉइड माना जाएगा और इनऑपरेटिव एज अगेंस्ट हिम, मतलब यहाँ पर उस माइनर के अगेंस्ट आप कुछ एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकते। तो अब क्या इसका मतलब ये है कि कोई भी माइनर जो है वो जानबूझकर एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाए और उसके बाद जब वो एज ऑफ मैच्योरिटी अटेन कर ले उसके बाद वो उस कॉन्ट्रैक्ट की ऑब्लिगेशन परफॉर्म करने से मना कर दे, तो ऐसा नहीं है। तो ये केस हम डिस्कस करेंगे फोर्थ कंडीशन में। So that's it for this video. Thank you.